दस साल बाद विधानसभा चुनाव एक बार फिर से Jammu Kashmir में हो रहे हैं। इस बार यूनियन टेरिटरी के तौर पर, एक राज्य के तौर पर नहीं। और एनसी और कांग्रेस का जो गठबंधन हुआ है, क्या वो बहुमत के जादुई आंकड़े तक पहुंच पाएगा? इस पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ शेर कश्मीर इंटरनेशनल सेंटर में मौजूद हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के वाइस प्रेसिडेंट, Jammu Kashmir के एक वक्त पे सबसे यंग उम्र के चीफ मिनिस्टर रहे Omar Abdullah. उमर साहब, स्वागत है आपका। आपसे पिछली दफा मुलाकात हुई थी बारामूला में, जब आप लोकसभा चुनाव के लिए कैंपेन कर रहे थे। वहां पे आपने कहा कि कुछ भी हो जाए मैं assembly का इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। अब एक नहीं दो दो सीटों पे आप लड़ रहे हैं, तो इस वक्त assembly के इलेक्शन को लड़ने के फैसले को आप कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं और अब तक का इलेक्शन आपका कैसा जा रहा है?
अब मैंने अपने तरफ से तो ये तय किया था कि मैं नहीं लड़ूंगा और आखिरी मरहले तक मैं उस फैसले पे कायम रहा, लेकिन बीच-बीच में या तो मुलाकात के ज़रिए, emails के ज़रिए, messages के ज़रिए मुझे कई सारे लोगों ने एक सवाल पूछा। मुझे ये कहा कि जनाब आप इलेक्शन के दौरान कैंपेन करने निकलोगे, आप assembly के लिए वोट मांगोगे और आप उस assembly के लिए वोट मांगोगे जो आप अपने लिए चाहते नहीं हो, जिस assembly को आप खुद कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो, तो आप किस मुंह से हमसे वोट मांगोगे? और मेरे पास इस सवाल के लिए जवाब था नहीं। अगर मैं इस assembly को मानने के लिए तैयार नहीं हूं तो मैं बाहर जाके किसी और से ये उम्मीद कैसे करूं कि वो इस assembly के लिए मेरे उम्मीदवारों को वोट दें। एक ये, दूसरा जो मैं बार-बार लोगों से कहता हूं, मैं मानता हूं ये वो assembly नहीं है जो हम चाहते हैं, ना ये वो assembly है जिस assembly का हमें अधिकार या हक है, लेकिन इस assembly के ज़रिए कम अज़ कम हम उस assembly तक पहुंचने की उम्मीद कर सकते हैं। अ, केंद्र सरकार ने बार-बार ये आश्वासन दिया है कि इलेक्शन के बाद रियासत का दर्जा जो है Jammu Kashmir को वापस हासिल होगा। चलिए, अगर वो अपनी मर्जी से दे देते हैं तो अच्छी बात, नहीं तो मैं खुद उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये अश्योरेंस सुप्रीम कोर्ट को दी गई है कि इलेक्शन के बाद Jammu Kashmir को जो है रियासत का दर्जा वापस मिल जाएगा। अगर वो अपनी मर्जी से नहीं देते तो जो भी हुकूमत आठ अक्टूबर के बाद यहाँ बनती है, मैं तो यही उम्मीद करूँगा कि वो आ, सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटा के उनसे आ, कम से कम रियासत का दर्जा Jammu Kashmir के लिए हासिल करें।
पहले आपने कहा कि मैं लड़ूंगा नहीं, अब आप लड़ रहे हैं, अब आप कह रहे हैं कि मैं सीएम नहीं बनूंगा।
क्या बाद में इसको भी तो आप अपना माइंड चेंज नहीं कर लेंगे कि ठीक है
मैंने सीएम की बात ही नहीं की, ना आपने मुझे इसके बारे में पूछा, ना मैंने इसके बारे में कोई जिक्र किया। सीएम के अल्फाज मेरे मुंह से अभी निकले ही नहीं।
आप बनेंगे सीएम अगर मौका लगता है कि नहीं?
लेकिन अब मैं आठ अक्टूबर के बाद किसी चीज़ की बात करूंगा ही नहीं। आपसे जब हम बारामूला के बारे में बात कर रहे थे तो मैं मेंबर पार्लियामेंट बनने का ख्वाब जो है देख रहा था, नतीजे निकले तो वो ख्वाब ख्वाब ही रहा। इस बार मैं वो गलती करूंगा ही नहीं। आठ अक्टूबर को नतीजे निकलने दीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे।
तो कहने का मतलब ये कि आप ओपन हैं अगर आपको बहुमत ऐसा मिलता है।
मैं ना ओपन की बात करूंगा ना बंद की बात करूंगा, मैं सिर्फ ये कहूंगा कि आठ अक्टूबर को नतीजे निकलने दीजिए, उसके बाद बात करेंगे।
नहीं, क्योंकि मैंने एक बयान पढ़ा जिसमें कहा कि नहीं सीएम बनने में जब तक स्टेट नहीं बन जाता आपका मन नहीं है।
मैं दोबारा इस बात पे आऊंगा, आठ अक्टूबर को नतीजे निकलने दीजिए, फिर बात करेंगे।
जब आप लोकसभा के इलेक्शन को एनालाइज करते हैं, आपके हिसाब से क्या गड़बड़ा गया? क्योंकि जब आपसे बातचीत हुई आप तो काफी कॉन्फिडेंट लग रहे थे कि जीत जाएंगे, कुछ ना कुछ करके बाजी निकाल लेंगे,
आखिरी पाँच छः दिन में मुझे लगता है वहाँ हालात बदल गए। एक जज्बाती कैंपेन जिसका हमने मुकाबला किया नहीं, ऐसे नारे वहाँ इस्तेमाल हुए जिन पे हम खामोश रहे। हमें शायद ये लगा कि क्योंकि इंजीनियर रशीद साहब के कैंपेन के हवाले से हमारे ऊपर निशाना नहीं किया जा रहा है तो हम क्यों खामखा उनके खिलाफ एक फ्रंट खोलें। और जिन दो मुद्दों पे वो वोट मांग रहे थे हम उन पे लगभग खामोश ही रहे, जो कि अब लगता है हमें उस वक्त उन चीज़ों पे खामोश रहना नहीं चाहिए था, क्योंकि आमतौर पे अगर आप देखें तो लोगों को धोखा ही दिया जा रहा था। वहाँ दो चीज़ें कह के लोगों से वोट हासिल करने की कोशिश की गई। एक तो इंजीनियर साहब के बेटों के तरफ से ये कहा गया कि हमारे बाप को फांसी से बचाना है, आपने वोट देना है। इस पे हम खामोश रहे। हालांकि हम भी जानते हैं कि जिन इल्ज़ाम में उनको पकड़ा गया है उनमें फांसी सज़ा है ही नहीं, तो उनको किसी भी तरह फांसी तो मिलनी नहीं थी, लेकिन हमने इसमें कुछ कहा नहीं। दूसरा, वो हर जगह ये कहते रहे कि हमारे बाप को जेल से निकालना है, आप वोट दो। वोट के ज़रिए कोई जेल से निकलता नहीं है, अगर कोई निकलता है वो अदालत के ज़रिए निकला और बीस दिन के लिए।
पर निकल तो गए।
ये भी बारामूला के साथ, बारामूला के लोगों के साथ एक बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। अगर उनको निकलना ही था तो फिर जिस तरह उन्होंने वोट मांगे निकलने के लिए, फिर पांच साल के लिए निकलते ना। अभी भी बारामूला के लोगों के पास मेंबर पार्लियामेंट है नहीं, अभी भी वो जाके पार्लियामेंट में उनकी नुमाइंदगी कर नहीं सकते, पार्लियामेंट में जाके उनके लिए सवाल नहीं पूछ सकते, पार्लियामेंट में जाके उनके लिए प्राइवेट मेंबर बिल मूव नहीं कर सकते। उन्हें बेल दिया गया है और जहां तक मैं जानता हूं यूएपीए में बेल हासिल करना नामुमकिन के बराबर है। अभी वो लोग जिन्होंने मुश्किल से पार्लियामेंट में दो चार नारे दिए थे उन्हें यूएपीए के तहत बेल नहीं मिल रहा। इस इंजीनियर साहब को यूएपीए के तहत बेल कैसे मिला ये मैं तो जानता नहीं हूं।
क्या आरोप है आपका?
मेरा कोई आरोप नहीं ना, मेरा सवाल है।
मेरा सवाल है, जहां यूएपीए के तहत बाकियों को बेल नहीं मिलता, वहां ये 20 दिन का बेल अदालत के जरिए कैसे मिला, ये आप मुझे बताएं।
इंजीनियर रशीद जेल से निकले, बारामुल्ला में उन्होंने सभा की, मैं वो तस्वीरें देख रहा था, हुजूम था, जोश भी था। अगर इस तरह की भीड़ आ रही है तो ये तो बहुत बड़ा खतरा है नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए,
अब जब हमने वहाँ नॉमिनेशन के पेपर भरे थे, जब मैं इलेक्शन लड़ रहा था, तो कम हजूम नजर आया आपको। उस वक्त भी भीड़ थी, लोग थे, जोश था, लेकिन दो तीन हफ्तों में हालात बदल गए। आज पहला दिन है, अगले पंद्रह बीस दिन में देखते हैं क्या होता है।
क्योंकि आपने कहीं ना कहीं इशारों ही इशारों में ये आरोप लगाया कि वो दिल्ली की शह पर या मोदी सरकार की शह पे कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है?
मैं मैंने यही कहा जो होम मिनिस्टर साहब ने कहा। जम्मू में आके जब वो अपने पार्टी के मैनिफेस्टो को रिलीज कर रहे थे, क्या कहा उन्होंने? कहा कि हम एक दो पार्टियों के अलावा हुकूमत बनाने के लिए अगर हमें किसी की मदद की ज़रूरत पड़ेगी, हम लेने के लिए तैयार हैं। दो तीन पार्टियों के नाम कह के उन्होंने कहा इन लोगों के साथ हम काम नहीं करेंगे। जिन पार्टियों का उन्होंने नाम नहीं लिया, मतलब कि जिनके साथ वो काम करने के लिए तैयार हैं, उनमें कौन कौन शामिल हैं? तमाम आज़ाद उम्मीदवार, इंजीनियर रशीद साहब की पार्टी, अल्ताफ़ बुखारी साहब की पार्टी, अपने गुलाम नबी आज़ाद साहब की पार्टी और सजाद लोन साहब की पार्टी। इसका मतलब ये है कि कल को चलिए मान लीजिए नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास वो नंबर नहीं आते हैं, बीजेपी को हुकूमत बनाने के लिए नंबर चाहिए, इन लोगों से वो नंबर हासिल कर लेंगे।
पर इनकी तो पॉलिटिक्स पे दिक्कत हो जाएगी अगर इन्होंने बीजेपी से टाई अप कर लिया तो।
ये तो पीडीपी का भी एक मसला था ना 2015 में, लेकिन टाई अप तो कर लिया ना उन्होंने।
नहीं, आपको लगता है कि जिस तरीके से गुपकार अलायंस बना, अगर कांग्रेस, एनसी और पीडीपी मिलके लड़ते तो ज्यादा मजबूत अलायंस होता? महबूबा जी तो तैयार लग रही थी अलायंस के लिए।
अब हमने हम हमने हमने पीडीपी के लिए दरवाजे बंद नहीं किए, उन्होंने अपने लिए खुद दरवाजे बंद किए।
कैसे? वो तो कहती हैं कि आपने कभी अच्छे से ट्रीट ही नहीं किया, वो तो मिलके लड़ना चाहती थी।
कहाँ मिल के लड़ना चाहती थी?
मैंने इंटरव्यू किया उनका, उन्होंने कहा कि अगर सब कल कल हम लोग गए, शोपियां गए, हम लोग कुलगाम गए,
कब किया आपने? तो फिर पार्लियामेंट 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 इलेक्शन में हमारे उम्मीदवारों के खिलाफ उम्मीदवार क्यों उतारे मैदान में? जब उनसे जब उनसे उस वक्त कहा गया था कि पार्लियामेंट में सीट शेयरिंग की गुंजाइश है नहीं, आप assembly तक इंतजार करिए, assembly में हम मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे, उस वक्त उन्होंने उम्मीदवार क्यों खड़े किए?
नहीं होता।
अब जो चलिए पार्लियामेंट के नतीजों के बाद लगातार अगर एक पार्टी पे पीडीपी ने निशाना जो है लगाया, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस है। एक तरफ से आप कहते हैं कि आप सीट शेयरिंग के लिए तैयार थे, लेकिन आपकी हर तकरीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस को निशाना बनाया गया।
वो तो कहते हैं कि Omar Abdullah ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, उनको लगता है कि वो ऐसे ही जीत जाएंगे, इस वजह से उन्होंने अलायंस।
नहीं ना, ऐसी कोई बात नहीं। अगर हम ओवर कॉन्फिडेंट होते, हम कांग्रेस के साथ क्यों अलायंस करते?
क्यों करते?
क्योंकि अभी बीजेपी के शीर्ष नेताओं के बयान सुनकर ऐसा लग रहा है कि उन्होंने कसम खा ली है कि Abdullah मुफ्ती के परिवार को हम किसी तरीके से सरकार नहीं बनाने देंगे, अब कुछ भी हो जाए,
कुछ भी हो जाए। यही तो मैं कहता हूं ना, गैर जमहूरी तरीकों से वो हमें बाहर रखने की कोशिश कर रहे हैं। वो मतलब देश प्रेम वगैरह वो सारा पहाड़ियों के उस तरफ के लिए ठीक है, यहाँ वो किसी के साथ भी हाथ मिलाने के लिए तैयार हैं, किसी की भी मदद करने के लिए तैयार हैं, किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी को कमजोर करने के लिए। यहीं तक बीजेपी का देश प्रेम जो है वो रुक जाता है।
अगर स्प्लिट मैंडेट आता है, किसी अलायंस या पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलता, तो आप क्या करेंगे?
हम बैठ के बीजेपी का इंतजार करेंगे और देखेंगे वो किस तरह इन आजाद उम्मीदवारों के साथ और छोटे जमातों के साथ हुकूमत बनाते हैं।
आप नहीं लेंगे पीडीपी को कि महबूबा जी को फोन करके कि चलिए अब
आपने कहा स्प्लिट ना, तो स्प्लिट में तो हमारी कोई गुंजाइश ही नहीं होगी।
आप सोच लीजिए आप क्या बोल रहे हैं, क्योंकि 8 अक्टूबर के बाद आपको क्या पता उनके साथ काम करना पड़े।
नंबर तो आने चाहिए ना। आपने तो कहा स्प्लिट, स्प्लिट में तो फिर आप क्या मतलब ये कह रहे हैं कि बीजेपी के पास नंबर नहीं होंगे?
मैं कह रहा हूं अगर किसी के पास भी नहीं हुए तो, जैसे महबूबा जी ने कहा कि हम किंग मेकर बनेंगे पीडीपी, तो मैं कह रहा हूं कि क्या,
तो बनाए। देखना, उन्होंने पहले भी बीजेपी को हुकूमत में लाने का काम किया 2014 में, दोबारा करें, हम तो कम से कम इसमें शामिल नहीं होंगे।
अच्छा पिछली दफा जब आपसे मुलाकात हुई आपने कहा कि देखो तुम ये लाल चौक का बता रहे हो, लाल चौक देर रात तक खुला रहता है, लाल चौक कश्मीर वैली नहीं है, मुझे याद है आपने क्या कहा। कल तो हम लोग शोपियां गए, कुलगाम गए, सर, आपको मालूम है मेरे पिता आर्मी में थे, जब शोपियां से आर्मी का काफिला निकलता था तो सारे शटर डाउन रहते थे, आर्मी के काफिले को डर लगता था कि गोली कहीं से चल जाएगी। अब तो बिल्कुल वैसा नजारा नहीं है वहां पे।
गोलियां नहीं चलती, हाँ, क्योंकि इनकी, इनका रुख जो है अभी फिलहाल जम्मू के तरफ है। आज कश्मीर में आपको शटर डाउन नहीं नजर आएंगे, लेकिन जम्मू में खौफ है।
नहीं, पर आप मानेंगे कम से कम कश्मीर घाटी में कानून व्यवस्था पहले से बहुत बेहतर।
वो तो मैंने उस वक्त भी तस्लीम किया, मैंने उस वक्त भी कहा कि बीजेपी ने कम अज़ कम और कुछ नहीं तो यहाँ अलाहिदगी पसंद जो लीडर हैं उनके बयानों में जो है आ, कमी आई है, आ, वो अब खुल के वो बात नहीं करते जो पहले किया करते थे।
क्या आप उसको पॉजिटिव डेवलपमेंट नहीं मानते कि कोई हड़ताल कैलेंडर नहीं निकलता, पत्थरबाजी नहीं हो रही, बच्चे स्कूल जा पा रहे हैं, बिजनेस चल रहा है।
नहीं, अच्छी बात है, नहीं नहीं, बड़ी अच्छी बात है, अच्छा है। बच्चे तो पहले भी स्कूल जा रहे थे, किसने कहा?
स्कूल तो बंद रहते थे सर कई बार जब स्टोन पेल्टिंग हो रही थी, हड़तालें होती थी।
हाँ, तो कितने, कितनी बार ना, अब स्कूल वैसे भी खुले रहते थे, बीच बीच में हालात खराब हुए, कभी 10 में कभी 16 में, लेकिन ऐसा नहीं है कि 35 साल बच्चे स्कूल नहीं गए।
नहीं, ऑब्वियसली।
नहीं तो आप मानते हैं कि पहले से कानून व्यवस्था बेहतर है? अभी यहाँ पे चार बड़े बड़े उद्योगपति आए थे, अलग अलग होटल्स चलाते हैं, टूरिज्म से जुड़े, वो कहते हैं कि जितना हम लोगों को पिछले तीन साल में फायदा हुआ, पैंतीस साल में इतना नहीं हुआ।
ठीक है ना, वो अच्छी बात है। अगर उनको कमाने का मौका मिला है बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अभी तक तो उनको कमाने का कम मौका मिला। लेकिन इस तरह टूरिज्म का हमने 2011 में भी देखा, 12 में भी देखा, 13 के पहले 6-8 महीनों में भी देखा, उसके बाद थोड़ी रोक आ गई, फिर सैलाब आया, फिर हालात बिगड़ गए। अगर अमन का थोड़ा सा फ़ायदा यहाँ होटलों के मालिकों को मिला है तो अच्छी बात है।
लोकसभा चुनाव के दौरान आपके खिलाफ इंजीनियर रशीद लड़े जेल से, अब भी आपके खिलाफ एक मौलाना साहब लड़ रहे हैं, वो भी जेल में है। तो आपको लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं आपको अड़ंगी मारने के लिए किया जा रहा है, किसी ना किसी को खड़ा आपके खिलाफ?
ना, पहली बार पहली बार मुझे कोई शक नहीं हुआ। पहली बार मैंने सोचा कि इंजीनियर साहब ने पहले भी इलेक्शन लड़ा है, इस बार फिर लड़ रहे हैं, ये मतलब आ, आ, कोई बड़ी बात है नहीं। लेकिन इस बार अब मुझे लग रहा है कि अब इस बार मुझे लग रहा है कि ये एक सोची समझी साजिश के तहत करवाया जा रहा है।
सर्जन बरकती लड़ रहे हैं आपके खिलाफ, किसकी साजिश?
अरे किसी की तो होगी। इन लोगों को देखना, आप सर्जन बरकती साहब के कागज जो हैं एक सीट से नामंजूर किए जाते हैं, फिर उसी शख्स के कागज जो हैं मेरे खिलाफ दो बार मंजूर होते हैं। मुझे बताइए ना, अब ये हो कैसे जाता है? नब्बे सीटों में सर्जन बरकती साहब को और कोई सीट नजर नहीं आई, मां सिवाय एक सीट जहां मैं लड़ रहा हूं और एक सीट जहां उनको गलती हुई, क्योंकि जहां मैं पिछली बार लड़ा था उनको लगा कि इस बार भी मैं वहां से लड़ूंगा, तो उसने वहां के लिए अपने कागज तैयार किए।
वो बीरवा चले गए,
हालांकि उनको धोखा देने के लिए मैंने बड़गाम से अपनी तैयारी की थी। मैंने इसलिए दो सीटों पर अपने कागज भरे क्योंकि मैं चाहता था कि मैं साबित करूं कि एक साजिश के तहत लोगों को जेल से लाके सिर्फ मेरे खिलाफ जो है इस्तेमाल किया जा रहा है। नहीं तो सर्जन बरकती साहब का ना गांदरबल से कुछ लेना देना, ना बीरवा से कुछ लेना देना। मुझे लगता है अगर आप उनको Jammu Kashmir का नक्शा दिखाओगे, उनको ना गांदरबल नक्शे पे दिखेगा ना बीरवा नक्शे पे दिखेगा।
वो तो शोपियां से आते हैं।
बिल्कुल, लेकिन आए हैं मैदान में मेरे खिलाफ इलेक्शन लड़ने।
किसने भेजा उनको? आप बोलते भी हैं फिर बोलते नहीं है।
जिन जिन्होंने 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 उनके कागज जो हैं पहले शोपियां से नामंजूर कराए और फिर गांदरबल और बीरवा से मंजूर करवाए। ये ताकत रखता कौन है?
नहीं, पर इसमें एक दूसरी दिक्कत यह है कि जमाते इस्लामी के भी कुछ इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इस दफा लड़ रहे हैं, तो आपको लग रहा है
वो तो कम से कम अपने इलाकों से लड़ रहे हैं ना, वो अपने इलाकों से लड़ रहे हैं, वो यहां दाएं बाएं नहीं जा रहे हैं।
तो बरकती साहब पे आपको शक हो रहा है एकदम।
फर्क है। अगर आपको शक नहीं हो रहा तो मैं आपको क्या बताऊं ना, शक तो आपको भी होना चाहिए।
लेकिन क्योंकि ये दिल्ली के, के ज़रिए किया जा रहा है और आप लोग ज़्यादा दिल्ली के बारे में कह नहीं सकते हो।
बताइए।
नहीं ना, वो तो हकीकत है। अब चलिए थोड़ा सा 240 पे जब आए तो आप लोगों को थोड़ी हिम्मत आ गई। अगर 400 पे आए होते तो शायद ही आप मुझसे बात करते यहाँ पे।
अरे ऐसे आप क्यों बोल रहे हो उमर साहब?
अरे अब ये हकीकत है ना, आप आप अब ये सच है।
अरे ऐसी कमाल की बात। अच्छा अपने लिए ताली बजवा रहे हैं, बताइए। सही आप ही के लोग हैं वैसे, लेकिन अपने लिए आप खूब ताली बजवा रहे हैं, पर ऐसा है नहीं। हमने तो पहले भी आपसे बात कही कई कई मर्तबा की, जब जितनी 303 की सरकार थी तब भी तो बात हो ही रही थी आपसे। नहीं, मैं आपसे जमात इस्लामी के बारे में पूछ रहा हूँ, क्योंकि अगर जमात इस्लामी पे बैन तो अभी भी है, पर अगर उनके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट खड़े होते हैं, क्या आपको लगता है कि वो कश्मीर की राजनीति पे क्या प्रभाव डाल सकता है?
एक तो हम पहले दिन से कहते आए कि अगर जमात इस्लामी इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार है तो उनको इलेक्शन लड़ने की छूट मिलनी चाहिए उन पे, क्योंकि उन्होंने और कुछ नहीं मांगा। उन्होंने कोई मतलब अग्रीमेंट नहीं, उनको Jammu Kashmir का कोई सियासी उनको कोई एजेंडा नहीं। उन्होंने सिर्फ एक बात कही कि हमारे ऊपर बैन उठा दो, हम इलेक्शन लड़ेंगे। वो बैन उठा नहीं, इसलिए आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे आज वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। चलिए वो भी अपनी किस्मत आजमाए।
पर यह बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि पहले हुर्रियत की तरफ से, सेपरेटिस्ट की तरफ से आता था कि इलेक्शन का बहिष्कार होगा।
नहीं है तो बड़ी बात है, बड़ी बात।
अब हम जब कल घूम रहे थे, उससे पहले भी हमने देखा लोगों में, युवाओं में खासतौर से चुनाव में भाग लेने में, वोट देने में, अपनी बात कहने में बहुत रुचि है, बहुत एक्साइटेड है, मतलब बोलना चाहते हैं, वोट देना चाहते हैं।
हम्म नहीं अच्छी बात है, तो आ जाएं, लेकिन हम भी इन लोगों से सुनना चाहते हैं। तो फिर अगर अगर इलेक्शन लड़ना ही मकसद था तो उन्नीस सौ छियानवे में क्यों नहीं? अगर सिर्फ इलेक्शन ही लड़ना था।
नहीं, वो तो कह रहे हैं कि आपके पिताजी ने चीटिंग की 1987 के इलेक्शन में।
आप 87 की बात क्यों कर रहे हैं? अब मैं 96 की बात कर रहा हूं।
नहीं, कहते हैं कि आपने नहीं किया होता तो कभी ये सूरत ही नहीं होती।
तो आज आज कौन सा इलाज हुआ उसका? आज कौन सा इलाज हुआ? चलिए आप 87 पे वापस गए, उसका आज कोई इलाज हुआ है क्या? नहीं हुआ ना। क्या फर्क आया? कुछ हासिल हुआ? कुछ 35 साल से हमें मिला क्या? आ, दिल्ली ने Jammu Kashmir के लिए कुछ खास दिया? आखिर कहीं ना कहीं तो पिछले 35 साल का हिसाब किताब तो बराबर करना होगा ना।
आपको लग रहा है आपका जो अलायंस पार्टनर है कांग्रेस, क्या वो जम्मू में अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएगी? क्योंकि अल्टीमेटली 8 अक्टूबर को क्या तस्वीर उभर के आती है वो कश्मीर घाटी पे ही निर्भर नहीं करेगा, जम्मू में बीजेपी की कितनी बड़ी जीत होती है इस पर भी निर्भर करेगा।
बिल्कुल, और हम उम्मीद कर रहे हैं कि कांग्रेस का जो प्रदर्शन जम्मू में है ठीक रहेगा। कोशिश तो हमारी यही है, इसलिए हमने मिलके ये इलेक्शन लड़ने का फैसला किया ताकि जम्मू में कांग्रेस का जो है परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहे और यहाँ पे भी हमें ठीक ठाक सीटें मिलें।
राहुल गांधी आए थे हाल में श्रीनगर, आपसे उनकी मुलाकात भी हुई अलायंस टॉक्स के दौरान। कुछ फर्क आप पा रहे हैं पहले के राहुल में और अब के राहुल में? आपको कुछ नजर आ रहा है चेंज?
किस लिहाज से?
आप बताइए कि आप तो पहले से
नहीं, आप सवाल पूछ रहे हैं ना, आप किस लिहाज से? उम्र उनकी ज्यादा बढ़ गई है थोड़ी सी, और आप किस लिहाज से उनमें फर्क पाना चाहते हैं?
नहीं, उनकी राजनीति में, उनके सोचने के तरीके में, काम करने के तरीके में कोई फर्क आपको नजर आ रहा है कि नहीं आपको नजर आ रहा?
नहीं नहीं, वो एक नेता के तौर पे उभर के आए हैं। अब कौन उनका मजाक उड़ाता है? कोई नहीं। जिस तरह उनका पार्लिमानी इलेक्शन के दौरान जो प्रदर्शन रहा, जिस तरह उन्होंने मुल्क को जोड़ने के लिए एक बार नहीं दो बार यात्रा जो है कामयाब तौर पे मुकम्मल किए, जिस तरह कई सालों के बाद सौ सीटों के आसपास कांग्रेस का जो है पार्लियामेंट में जो है उनकी तादाद बढ़ा के पहुंचा दी, जाहिर सी बात है कि एक लीडर के तौर पे वो उभर के आए हैं। और हर बार अब जब वो बात करते हैं तो हुकूमत वाले हिल जाते हैं।
आप जब नामांकन भरने गए तो वो दृश्य सबके सामने आया, आपने अपनी टोपी उतारी और बोला कि
नहीं, वो वो उस वक्त नहीं था, वो बाद में था।
आपने एक तरीके से कहा कि मैं अब मैं अपनी टोपी आपके सामने रख रहा हूं, मेरी इज्जत अब आपके हाथों में। उसको दो तरीके से देखा गया। एक तो जो आपके सपोर्टर्स थे वो काफी इमोशनल हो गए कि देखिए उमर साहब ये कर रहे हैं, ये कितनी बड़ी बात है। जो आपके क्रिटिक्स है वो कहते देखिए कितना डरा हुआ है कि इसको भीख मांगनी पड़ रही है वोटों की।
अब इलेक्शन में मांगना गलत है क्या? आखिरकार लोग मालिक, लोग मालिक हैं, इसमें डरने वाली बात नहीं है।
ये काफी डरे हुए लग रहे थे उमर साहब।
मुझमें वो घमंड है ही नहीं। इसलिए मैं कहता हूं ना, आपने पहले तो कहा कि मैं ओवर कॉन्फिडेंट हूं। अगर मैं ओवर कॉन्फिडेंट हूं तो मैं लोगों से वोट की भीख क्यों मांगूं? आखिरकार उम्मीदवार के तौर पे मेरा फर्ज बनता है कि मैं लोगों के सामने झुक के उनसे वोट मांगूं। मैं अगर घमंड से मांगूं तो आप कहोगे कि एरोगेंट हूं। अब जब मैं झुक के मांगता हूं आप कहते हो आप डरे हुए हो। मैं किसी भी तरह जीत नहीं सकता। आप मुझे बताइए ना मुझे किस तरह मांगना चाहिए, फिर मैं आपके तरीके से मांगूंगा।
आपको अपनी जनता से खुद का कनेक्ट बनाना है, हमारा उसमें कोई काम नहीं। सर, आपने पिछले 25 साल में कई चुनाव देखे हैं, इस इलेक्शन को बीते चुनाव से आप कैसे अलग पाते हैं?
पहले तो ये यूटी में पहला इलेक्शन है, ये रियासत के दो हिस्से होने के बाद पहला इलेक्शन है। इस इलेक्शन में जैसे आपने खुद अपने सवाल के ज़रिए इस चीज़ को दोहराया, कुछ ऐसे ताकतें इस इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं जो पिछले 35 साल से लोगों को इलेक्शन से दूर रखने की बात करते थे, जो ये कहते थे कि जो वोट डालेगा और जिसके उंगली पे ये इंक का निशान होगा वो उंगली काटी जानी चाहिए, वो लोग आज इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं।
इन्होंने अपना मन क्यों बदला है? क्या आपको लगता है कि सेपरेटिज्म का जो भाव है वो कम हुआ है?
वो ना उस उस सवाल का जवाब मैं दे नहीं सकता हूँ।
नहीं, पर आपकी क्या थ्योरी है?
मैं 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 कैसे कह सकता हूँ ना उन्होंने क्यों अपना जो है अपनी सोच क्यों बदल दी? ये जवाब तो सिर्फ वो दे सकते हैं। मैं तो सिर्फ उनसे ये सुनना चाहता हूँ कि पिछले 35 साल फिर किस लिए थे? जो 35 साल यहाँ पे बंदूक का असर रहा, जो 35 साल यहाँ पे Jammu Kashmir को इस मुल्क से काट के पाकिस्तान जोड़ने की बात हुई, जो 35 साल यहाँ पे तबाही और बर्बादी रही, वो किस लिए था? ये मैं वो मैं वो सुनना चाहता हूँ।
पर ये अच्छी बात है एक तरीके से आपको लग रहा है क्या सेपरेटिज्म की भावना नहीं, सेपरेटिज्म की भावना क्या कम हो रही है आपकी नजर में?
मैंने कब कहा ये बुरी बात है? मैंने कब कहा वो बुरी बात है? हमने हमने कब सेपरेटिज्म का साथ दिया ना?
मैं नहीं,
मैं मैं उस तंजीम से ताल्लुक रखता हूं जिनके हजारों की तादाद में senior worker, junior worker, office bearers जो हैं इन 35 साल में मारे गए। कितने घर ऐसे हैं जो उजड़ गए क्योंकि उनका सिर्फ एक ही कसूर था, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ जुड़े रहे और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने हिंदुस्तान के आईन के बाहर किसी हल के बारे में बात नहीं की। हमने हमेशा कहा कि जो Jammu Kashmir को मिलेगा इस आईन के तहत मिलेगा। उसका हमने खमियाजा भुगता, उसका हमें उसका हमें निशाना बनाया गया। हमें यहाँ सेपरेटिज्म कम होते हुए हमें अफसोस नहीं है, हमें खुशी है। यहाँ बंदूक का असर कम हो, हमें उस बात की खुशी है।
आर्टिकल 370 क्या आपको लग रहा है कभी वापस आएगा या अब आपने एक तरीके से उम्मीद छोड़ दी है कि अब ये तो बड़ा मुश्किल है वापस आना?
ना, उम्मीद कौन छोड़ रहा है, लेकिन हम ये तो लोगों को धोखा तो नहीं दे रहे ना कि ये कल की बात है या परसों होगा। ये लंबी लड़ाई है, हम इस इशू को जिंदा रखना चाहते हैं, लेकिन हम लोगों से ये नहीं कह रहे हैं कि आप वोट दो तो इस assembly के जरिए वो होगा।
नहीं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी भी कुछ क्लियरली बोल नहीं रही कि आपकी बातचीत हुई कि अगर कभी सरकार बनती है तो हमें इसको वापस लाना है।
तब इस सरकार के जरिए ये वापस नहीं आएगा ना।
नहीं, और कोई सरकार आगे बने तो?
जब और कोई सरकार आगे बनेगी तो फिर हम ये बात करेंगे। अभी तक तो वो सरकार बनी नहीं ना।
अभी बात नहीं हुई है, अभी बात नहीं हुई आपकी।
तब इन लोगों के दिल्ली में रहते हुए तो ये नहीं होगा ना। तो फिलहाल हम इस पे बात ही क्यों करें? जब दिल्ली में सरकार बदलेगी, हालात बदलेंगे, फिर हम बात करेंगे। कम से कम तब तक हम इस इशू को जिंदा रखेंगे।
और स्टेटहुड का जहां तक सवाल है कि आपको लगता है कि इलेक्शन के फौरन बाद मिलेगा, बहुत टाइम बाद मिलेगा, रुला रुला के मिलेगा, आपको क्या लग रहा है, आपका क्या अनुमान है?
फिर अब अगर अगर इंजीनियर रशीद साहब के साथ बीजेपी वाले हुकूमत बनाते हैं तो शायद हुकूमत बनाने के दो दिन बाद आपको स्टेटहुड मिलेगा। अगर बीजेपी वाले हुकूमत से बाहर रहे तो शायद रुलाने की कोशिश करेंगे। मैंने बार बार कहा है, अगर अपनी मर्जी से नहीं देते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के जरिए हम वापस ले आएंगे।
वोटर जो है, युवा वोटर, वो आकर्षित हो रहे हैं इस तरह की बातों से। इंजीनियर रशीद जब बातें कर रहे हैं, लोगों को लग रहा है कि वो प्रेशर कुकर से उनका रिलीज मिल रहा है उनको,
और आज इंजीनियर रशीद साहब ने क्या बातें की, क्या कहा कि अफजल, क्या कहा?
तो काफी भड़काऊ बात। हाँ।
अफजल गुरु साहब की कुर्बानी, मकबूल भट्ट की कुर्बानी, बाकी लोगों की कुर्बानी जो है वो ज़ाया नहीं होनी चाहिए। क्या कहा? आप इससे क्या मतलब निकालते हैं? अगर मैंने ये बात की होती आप मुझे क्या पूछते, ज़रा बताएं।
आपने कभी ऐसी बात कही नहीं है,
तो मुझे बताइए ना आप, तो फिर वो किस सेंटिमेंट को एड्रेस कर रहे हैं?
एकदम सेपरेटिस्ट सेंटिमेंट को एड्रेस कर रहे हैं।
अच्छी बात है।
नहीं, अच्छी बात कैसे हो सकती है?
तो अगर जीत जाते हैं कौन सा सेंटिमेंट जीतता है?
नहीं, वही तो मैं कह रहा हूं।
वो मैं आपसे पूछ रहा हूं ना, आप अगर जीत जाते हैं कौन सा सेंटिमेंट जीत रहा है?
नहीं, अगर तो बेशक सेपरेटिस्ट सेंटिमेंट जीतेगा।
जीत जाता है ना, तो फिर बीजेपी का ये सारा नारा कि हमने सेपरेटिस्ट सेंटिमेंट खत्म किया, अब सारा कुछ ठीक है, Jammu Kashmir अब बदल चुका है, यहाँ वो हालात रहे नहीं, क्या वो साबित नहीं होगा कि बीजे क्या क्या ये क्या वो साबित नहीं होगा कि बीजेपी ने लोगों को धोखा दिया?
नहीं, पर फिर इंजीनियर रशीद, आप ये भी नहीं, पर अगर इंजीनियर रशीद का बीजेपी से टाई अप हो गया,
तो फिर तो फिर जब आप क्या तो फिर जब आप कहते हो कि इंजीनियर रशीद साहब के प्रोग्राम में लोगों का हजूम था, ये आपकी कामयाबी है या आपकी नाकामी है?
हकीकत है।
हकीकत है, लेकिन अच्छी बात है या बुरी बात है?
नहीं, मेरे हिसाब से तो उनकी पॉलिटिक्स बहुत डेंजरस है।
चलिए ना, शुक्र है किसी को तो ये नजर आया,
पर आप बताइए, लेकिन इतनी खतरनाक पॉलिटिक्स वो बीजेपी की शह पे क्यों कर रहे होंगे? आप ये कंस्पिरेसी का चार्ज एक तरीके से लगा रहे हैं।
क्योंकि आपने खुद कहा कि बीजेपी ने ये कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को हराने के लिए और इख्तिदार से बाहर रखने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं। अगर वो कुछ भी कर सकते हैं तो इंजीनियर रशीद साहब का हाथ बटाना उनके लिए कोई मामूली बात नहीं है ना।
पर अगर इंजीनियर रशीद ने बीजेपी साथ मिला ले तो उनकी राजनीति खत्म हो जाएगी।
तो बीजेपी को इससे क्या नुकसान है? उन्होंने पहले भी पीडीपी की राजनीति खत्म की। पीडीपी को अगर पीएजीडी में जगह नहीं मिलती, उनकी तो राजनीति खत्म हो गई थी। नए सिरे से अगर वो जिंदा हुए तो पीएजीडी के वजह से। अगर बीजेपी इंजीनियर रशीद साहब की मदद से हुकूमत बना के इंजीनियर रशीद साहब की राजनीति खत्म करते हैं तो बीजेपी को तो इसका कोई ज़रा ज़्यादा अफसोस नहीं होगा।
सबसे ज्यादा चिंता आपको इस चुनाव में किस चीज की है?
नतीजों की, नतीजों की ना, हर उम्मीदवार को नतीजों का जो है ये रहता है कि नतीजे सही आने चाहिए, नतीजे हमारे हक में होने चाहिए।
अब
हम सब उम्मीदवार जो हैं, हम इस बात पे चिंतित हैं कि आखिर में कामयाबी हमारी होनी चाहिए। मेरे लिए ज़्यादा, क्योंकि अब ढाई महीने पहले मैं हारा, इस बार हारने की उम्मीद नहीं रख रहा हूँ। तो हाँ,
हार से आप डील कैसे करते हैं? क्योंकि हार से आप डील कैसे करते हैं? क्योंकि जैसे बीजेपी को उम्मीद नहीं थी कि 240 आएंगी, वैसे उमर साहब को भी उम्मीद नहीं थी कि इंजीनियर रशीद से हार जाएंगे। आपको लगा मुकाबला होगा लेकिन जीतेंगे। हार से आप कोप कैसे करते हैं?
वक्त लगा लेकिन कर लिया, करना पड़ता ना, और कोई चारा क्या था? मैं क्या घर बैठ के रोता रहता?
रोए कभी आप?
बीच बीच में
आंसू आए?
आंसू ना, हारा इलेक्शन, हारा इलेक्शन, उम्मीद नहीं थी। एक आध आंसू अगर निकल भी जाए तो कौन सी बड़ी बात है?
नहीं, ठीक है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं।
हाँ?
तो अभी उमर साहब की हालत वो वैसे स्टूडेंट की तरह है जो कि बोर्ड एग्जाम से पहले बहुत टेंशन में रहता है कि अब नतीजे कैसे आएंगे। Omar Abdullah साहब, आप जुड़े हमारे साथ, आपने अपनी बात रखी। आपको चुनाव के लिए हमारी शुभकामनाएं और 8 अक्टूबर के बाद आपसे फिर मुलाकात होगी।
इंशाअल्लाह, शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.
साहब, हमने इस प्रोग्राम का नाम रखा है लोन वॉरियर, अकेला जो लड़ने निकलता है। आखिर क्या वजह है सज्जाद साहब कि आप जो हैं ना नेशनल कॉन्फ्रेंस से गठबंधन करते हैं, ना पीडीपी से करते हैं। जो आपके परिवार में पॉलिटिशियन अब नया नया उभर के आया है नॉर्थ कश्मीर से, इंजीनियर रशीद साहब, वो तो पब्लिक डोमेन में कहते हैं कि मेरे उस्ताद लोन साहब हैं, उनको भी आप साथ नहीं ले पाते हैं। आखिर क्या वजह है आप अकेले चलना पसंद कर रहे हैं?
नहीं, अकेले नहीं है, पार्टी तो बहुत बढ़ गई है। अभी भी आ, मैं आपको वसूक से कहूं कि तकरीबन मैं ज़्यादा नॉर्मली assembly elections में लोग या पार्लियामेंट में ब्रैग करते हैं, बट कम से कम 10-12 जगह होंगी जहां हमारी टक्कर फर्स्ट या सेकंड प्लेस के लिए होगी। तो अकेले तो नहीं है, बाकी अलायंसेस का एक आइडियोलॉजिकल जो होता है मामला होता है, अलग होता है, सो ओवरलैप नहीं हो तो प्रीपोल अलायंस टफ होता है। और फिर मैंने अक्सर देखा है कि वोट एडअप नहीं होते हैं। मेरा अपना मानना है कि वोट एडअप नहीं होते हैं, नुकसान ही होता है।
इस assembly इलेक्शन को आप कैसे देख रहे हैं? जो पहले आपने चुनाव लड़े हैं उससे जब आप तुलना करते हैं, इस इलेक्शन में आपके हिसाब से आपकी और आपकी पार्टी की क्या भूमिका रहने वाली है?
मुझे लगता है कि देखिए, Jammu Kashmir का जहां तक सवाल है, हमने चुनाव यहाँ इनफैक्ट मैं उधर की तरफ आपको नहीं लेना चाहता हूं, लेकिन चुनाव ही एक रीजन थे जिसमें रिगिंग की वजह से हम मिलिटेंसी आई, तो उसमें नहीं जाना चाहता हूं मैं। लेकिन मुझे लगता है उसके बाद ये वाले चुनाव हैं जो हैवीली इंजीनियर्ड हैं इसमें, हाँ, बहुत हैवीली इंजीनियर्ड इंजीनियर्ड है, overrun by agencies, overrun by external forces.
ये वाले कैसे?
I can see it, there is too much of external monitoring बहुत ज्यादा है।
क्या नजर आ रहा है कि आपको लग रहा है कि कैसे,
दिल्ली एक बहुत जबरदस्त एक्सपेरिमेंटल स्टेज में है, एक्सपेरिमेंटेशन कर रही है, और I can tell you it's a post dated cheque for disaster, mark my words.
क्या एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं?
मैं अब इनविजिबल एक्सपेरिमेंट्स यहाँ Jammu Kashmir में कितने वो किसी को पता ही नहीं है। इन नेशनल इंटरेस्ट तो यहाँ कुछ भी हो सकता है ना, और कोई नेशनल पार्टी तो इनको बोलेगी भी नहीं ज्यादा। आप देखिए जो भी शोर उठ रहा है कश्मीर में उठ रहा है, नेशनल पार्टी कोई बात नहीं कर रही है इसके बारे में कि साहब ये क्या हो रहा है, because in national interest all will keep quiet.
दिलचस्प बात यह है कि आप बोल रहे हैं कि एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, क्योंकि बाहर तो सोच यह है कि आप भी एक एक्सपेरिमेंट का ही हिस्सा है।
नहीं, वो ठीक है, it's very easy to stop me, it's very easy to accuse me. मेरे कोई गॉडफादर्स दिल्ली में है नहीं, तो मुझ पर अटैक करना बहुत आसान है।
है कि नहीं है?
नहीं है, नहीं, नहीं है।
अच्छा, मुझे लगा आपने कहा कि है। अच्छा नहीं,
तो आप भी वहां गोदी मीडिया होते हैं, इधर आके जहादी मीडिया बन जाते हैं जब मेरे सामने आते हैं। तो ये भी एक दिलचस्प बात है, because I am very easy to attack. My legacy is Abdul Gani Lone, मेरा फादर। मैंने उनको डाइल्यूट किया है थोड़ा बहुत। मैं इलेक्शन लड़ता हूं, वो नहीं लड़ते थे अपने आखिरी आयाम, लेकिन मेरी रेफरेंस पॉइंट वही होगी। And he is in a martyr's graveyard. That is very important for me. That is, that will remain my reference point, period. बाकी कोई कुछ भी बोले, I have been able to withstand so much of abuse, so much of slander, because I have a very strong ideological uh, background through my father.
Sajjad साहब, मैं आपके इलेक्शन के आंकड़े देख रहे थे जब से आप पॉलिटिक्स में आए लोन साहब की शहादत के बाद।
आपने जब 2014 का पार्लियामेंट इलेक्शन लड़ा, बहुत कम मार्जिन से आप हारे नेशनल कॉन्फ्रेंस से। उसके बाद आपने असेंबली इलेक्शन जीता, आप मिनिस्टर बने कोलिशन गवर्नमेंट में जो पीडीपी और बीजेपी की थी। फिर जब एक ऐसा समय आया जब बीजेपी ने पुल आउट किया उस कोलिशन से। आप आज इस पब्लिक मंच पे बोलिए, आपने कुछ दिनों कोशिश की थी कि आप एज ए चीफ मिनिस्टर बन के एक सरकार बनाएंगे जो बीजेपी और पीडीपी की टूट पड़ी थी, क्योंकि कोशिश हुई थी, किस किस लेवल तक कोशिश हुई थी क्या?
देखिए, पॉलिटिक्स में आप कभी कभी टैक्टिक्स करते हैं। I was not a mad man to believe that कोई कुछ होगा। It was a tactical thing, nothing else. तब कोई और कुछ करने की कोशिश कर रहा था, कोई और, तो हमने भी एक अर्जी डाल दी। तो जैसे फैक्ट्स बाकियों के लिए खराब था, हमारे लिए भी खराब था। ऐसा नहीं कि हमारे लिए ठीक था। But then what happened is that as I told you, it's very easy to attack me, very easy to attack me, no defence, nothing at all. एक दिल्ली मीडिया में specially there is an anger कि बाप इसका सेपरेटिस्ट था, ससुर इसका सेपरेटिस्ट था, सो वाई ये कौन है? हमारे तो अपने दो बच्चे हैं या तीन बच्चे हैं, ये कौन है, इसको क्यों हम स्पेस दें? अगर इसका बाप सेपरेटिज्म में चला गया, ये भी जा सकता है। There is that thing whether you agree to it और नॉट।
आप आप
जितनी गाली आप मुझे दे सकते हैं, आप ही बताओ किसी ने ली है? अभी पिछला इलेक्शन लड़ा सारा इसी बीजेपी पर, आज मालूम पड़ा बीजेपी कौन है। वो छोड़िए, आप उसमें नहीं जाते, लेकिन it's very easy to attack me and I know because I am bereft of any godfathers in Delhi.
कल इंजीनियर रशीद साहब को जेल से छोड़ा, आपके मुकाबिल है वहां पर, पार्लियामेंट इलेक्शन में भी आपके खिलाफ खड़े हुए थे, उमर साहब को भी हराया, आपको भी हराया। और उसके बाद जो है उन्होंने दिल्ली में ऑन रिकॉर्ड कहा कि लोन साहब की तारीफ की, लोन साहब का कहीं ना कहीं जो लेगेसी है वो चुराने की कोशिश कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जो लोन साहब की पॉलिटिक्स थी मैं उसी से उभरा हूं, उसी को सीखा हूं, उनको इज्जत करते हैं, सम्मान करते हैं। क्या लोन साहब का एक्चुअल वारिस इंजीनियर रशीद को आपके वोटर माने या आपको?
उनके दो ही बेटे थे, बाकी मुझे नहीं मालूम है।
सर, इंजीनियर रशीद को जिस तरीके से चुनाव से पहले बेल मिली संगीन आरोपों के बावजूद, और जिस तरह से भीड़ आ रही है उनको देखने के लिए, उसका आपके बारामूला में ठीक भीड़ थी सर?
वो भीड़ कहाँ थी, कौन सी थी, कितनी थी, नहीं कितनी थी, कितनी थी?
नहीं, काफी मैंने तस्वीरें देखी, एग्जैक्ट नंबर बताइए अशरफ भाई, कितनी भीड़ होगी?
लो जी, गोदी मीडिया शुरू हो गया।
नहीं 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 सर, तस्वीरें तो अच्छी थी सर, भीड़ तो थी।
राहुल, डोंट डू दिस गोदी मीडिया फॉर व्हाट द तस्वीर है। This the biggest the project जिसने भी दिल्ली में बनाया is apparently bombed and you don't even know. For heaven's sake, what are you doing? Why are you sitting here and creating something? जब है नहीं तो क्यों?
अब दो कनाल किसका?
आपको लगता है चुनाव पे क्या इंपैक्ट होगा इंजीनियर रशीद के बाहर आके कैंपेन कर?
आप मेरी बात सुनिए, अगर आपने मुझे इंजीनियर रशीद को डिफेंस के डिफेंस, देन आई डोंट। यार दुनिया जीतती है, why are you obsessed with him? उनको बोलो जिनने भेजा है बोलो भूल जाओ, वो दिन अलग थे, ये दिन अलग है। Tell them to forget about it, नहीं होगा।
आपको लगता है assembly इलेक्शन में कोई इंपैक्ट नहीं होगा?
नहीं मुझे, मैं क्यों उनको बोलूंगा, मैं अपनी बात करूंगा। मैं हंदवारा लड़ना है, वहां मुझे एनसी के साथ लड़ना है, त्रेगाम लड़ना है एनसी के साथ लड़ना है, कुपवाड़ा लड़ना है एनसी के साथ लड़ना है, करना लड़ना है एनसी के साथ लड़ना है, लोलाब लड़ना है एनसी के साथ लड़ना है, लंगेट लड़ना है वो इनके साथ लड़ना है। किनके साथ? इंजीनियर साहब के साथ, इनके भाई के, क्यों वहां दो ही पार्टियां ज्यादा स्ट्रांग हैं, इनकी और हमारी। पटन लड़ना है तो एनसी के साथ लड़ना है।
आठ अक्टूबर आठ अक्टूबर के बाद अगर किसी भी एक पार्टी या अलायंस को बहुमत नहीं मिलता तो उसके बाद
हम सेकुलर, सेकुलर लाइंस के साथ जाएंगे, हम किसी कम्युनल लाइंस के साथ नहीं जाएंगे, या बैठ के बाहर बैठ जाएंगे।
कम्युनल कौन है?
कम्युनल मैं हूं और कौन है, बस बाकी आप लोग तो सब ठीक हैं <laughs> दिल्ली वाले। मैं एक कम्युनल हूं, हिंदुओं के खिलाफ।
नहीं, क्योंकि जब बी, जब बीजेपी के नेताओं से पूछा गया
Why are you asking me whether this colour is red? So अब जाने छोड़ दो।
आपका
सज्जाद साहब, सज्जाद साहब, अगर आप कह रहे हैं कि अभी की हमारी पार्टी ने विस्तार किया, एक्सपेंशन किया है, लेकिन अगर हम पिछले असेंबलीज का रिकॉर्ड देखें, मैक्सिमम दो या तीन आपके एमएलए चुन के आए थे, वो भी नॉर्थ कश्मीर से। आखिरकार फुल फ्लेजेड आपको पूरी Jammu Kashmir बेस्ड पार्टी की कब बनाएगी? और बहुत सारी नेता जो अलग अलग पार्टीज में हैं, पीपल्स कॉन्फ्रेंस से निकले हैं, कुछ लोगों को आपने वापस लाने की कोशिश की पिछले कुछ दिनों के दौरान, जब से फिर चुनावी ये शुरू हुआ वो फिर खिसकने लगे। तो फुल फ्लेजेड पार्टी बनाने में आपको क्या रुकावट आ रही है? आप
देखो यार मेरी बात सुनो, जब कोई हमारे पास आता है तो बोलते हैं दिल्ली ने भेजा है, जब वो जाता है तो वो खुद जाता है, ये समझ नहीं आई मुझे। अगर आता दिल्ली के कहने पर है, जाता कैसे खुद है? See there is thing that PC को बियॉन्ड अस, मैं खुद there is an organic growth, नहीं बढ़ने दे रहे हैं, नहीं किसी को आने देते हैं, पता है आपको भी, आप तो Jammu Kashmir के हैं, ये तो बाहर से आते हैं, you know how it works कि भाई ये एक ऊपर लगाया, इसके ऊपर इसको नहीं जाने देना वो है, but it will will organically grow and we will grow. देखिए ग्रोथ सस्टेनेबल होनी चाहिए। जनता पार्टी भी थी, वो आई और गई, लेकिन कांग्रेस उधर ही है अभी तक, बीजेपी उधर ही है, जितने भी बाकी आए वो चल, जनता दल बीच में आई, उठ के चली गई। So we have been there for a very long time, काफी देर से रहे हैं, काफी मुश्किलात से रहे हैं। 87 की रिगिंग देखी है, फिर जेल देखे हैं हमारे लोगों ने, मार दिया उनको, कितनों को शहीद किया गया है, राइट, यू नो इट, कितनी जेल टॉर्चर्स कितना हुआ। We have seen the worst times. हम तो पावर में ढाई साल रहे हैं ना, बाकी तो हमें हमेशा रिसीविंग एंड पर ही रहे हैं ना, और वो भी सेपरेटिज्म के टाइम पर तो जेलों में रहे हैं। सो ये तो मतलब कोई नॉर्मल तो है नहीं, बहुत मार खाई है।
सर, इस इस चुनाव में जमाते इस्लामी के कुछ इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी खड़े हो रहे हैं, उनकी मौजूदगी को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि पिछले तीन दशक से तो वो बैन रहा है।
अभी भी बैंड है।
नहीं, अच्छा है अगर वो लड़ रहे हैं, अच्छा है। उनमें भी बहुत, देखिए आइडियोलॉजिकली हमारा उनका कोई मिलाप नहीं है। ये पुराने इलेक्शन जो अभी पार्लियामेंट के हुए, जम के उनने हमारे खिलाफ वोट डाला, जम के मजे से। They love voting against me, but उन्होंने बहुत पेन देखा है, उनने बहुत मुश्किलात देखी। इस वक्त भी उनके हंड्रेड्स ऑफ लीडर्स जेल में हैं। बहुत अच्छा किया उनने, बच जाएंगे। Why should they commit suicide? उनको बंद कर रहे हैं, कोई काम नहीं करने दे रहे हैं, उनके बच्चों को पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट नहीं दे रहे हैं। बहुत अच्छा किया उन्होंने, बहुत ही अच्छा किया। और मुझे लगता है रोका गया उनको, अगर फुल फ्लेज लड़ते तो कुछ पार्टियां ही उड़ जाती, उनको पता होगी कुछ पार्टियां ही उड़ जाती।
हाँ।
इस इलेक्शन में कोई सेपरेटिस्ट ने कॉल भी नहीं दिया कि बहिष्कार हो या हम नहीं चाहते कि कोई जाके वोट दे। इस ट्रेंड को आप कैसे देख रहे हैं?
नॉन इवेंट है।
नॉन इवेंट है?
हाँ, नॉन इवेंट है। वो तो कब से बेचारे वो बैठे हुए हैं। देखिए एक टाइम था जब दिल्ली स्पेस देती थी सेपरेटिज्म को, verbal separatism, not the violent one. क्या बात करो। अभी दिल्ली का है कि नहीं कोई स्पेस देनी है, स्पेस नहीं दी है, वो अंदर बैठ के चुप करके बैठ के। Doesn't mean like a rabbit that you close your eyes and the danger is away. So don't close your eyes like a rabbit, the danger is still there, it's just gone underground.
Sajjad साहब, अब अब लग रहा है कि जिस तरह से आपकी रैलीज में लोग जुड़ रहे हैं, नॉर्थ कश्मीर में कुछ सीटें आप निकालेंगे, जो अनुमान है एनालिस्ट अलग अलग कर रहे हैं, तो अगर आपको कुछ सीटें मिलती हैं तो ये साफ है कि Jammu Kashmir में जो बनने वाली नई सरकार है वो आ, कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं होगी, उसमें जरूर मदद, क्योंकि हमने कल महबूबा जी से बात की, उन्होंने क्लेम किया कि मैं किंग मेकर बन रही हूं इन वाले चुनाव में। तो अगर आपकी ऐसी पोजीशन आएगी तो किस को आप मुख्यमंत्री Jammu Kashmir का देखना चाहते हैं?
नहीं, मैं I can not make a decision on that किसको मुख्यमंत्री देखूं। It is difficult, you see. हमारा जो एवोल्यूशन है सेपरेटिज्म से हुआ है। वी बिलीव कि जो भी पार्टीज मेन स्ट्रीम में थी उनने कहीं ना कहीं किलिंग में रोल किया और हम बैठे भी हैं उनके साथ। मजबूरी होगी तो बैठेंगे, लेकिन to express that I want them to be there even under compulsion is difficult because at least I don't have blood on my hands. The others have. That's the reality. And these are compulsions of being in a mainstream. कि लॉ एंड ऑर्डर खराब हो गया, आपको फायर करने के लिए जो है ऑर्डर करना है, आपको पीएसए में किसी को बंद करना है, ये कंपल्शंस हैं, occupational hazards, what can you do. तो बट है, हम नहीं हैं, सो हम तो उस साइड हैं।
सर, हंग हाउस की सूरत में क्या आप बीजेपी से अलायंस के लिए तैयार होंगे?
नहीं, हम नहीं बैठेंगे उनके साथ, मैंने आपको पहले भी बता दिया, will go with secular alternative.
नहीं भाई।
हम सेकुलर अल्टरनेटिव के साथ जाएंगे, हम मे बी नहीं बैठेंगे, बाहर बैठेंगे, but as I told you, this is a new Sajjad Lone. I am telling you straight on. Whatever they do, the guiding force will be my father's political legacy. In a diluted form, what it means to be in mainstream.
तो न्यू सज्जाद लोन और ओल्ड सज्जाद लोन में क्या फर्क है?
अभी बोला कि ठीक है, जो इनको पुराने केस खोलने हैं, खोल दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो है ना, जो सेपरेटिज्म में रहा है आज की डेट में, तो चौदह साल पुराना case. I tell you something, you know, so much has been talked about me. हालांकि पार्टी मेरी छोटी है, लेकिन गालियां डिस्प्रोपोर्शनेटली पड़ती हैं। एवरीबडी सीम्स ऑब्सेस्ड गालियां देने में कि ये ये है, ये वो है, एज इफ ये सारा कश्मीर इशू मैंने ही बनाया हुआ है। I don't have that clout in J&K politics that I could actually do it. But Rahul, for me to do politics, I have a father who was a separatist. I have a father-in-law who was a separatist against whom Government of India had issued a warrant of arrest across the world. And then I have a wife who is a Pakistani passport holder and the daughter of her father. It is so difficult to live here, forget it to do politics. I don't have the luxuries of saying things which others have. The moment I say this, it is, है ना वो, इसका है ना सारा, वो है। Do you know something? My children, they study abroad. ये उनका थर्ड पासपोर्ट है। When I went for their third passport, while everybody was clamoring he's a BJP guy, they were not only denied passport, but their case was sent to Department of Citizenship, that they are Pakistani citizens and they have got this, acquired this citizenship by fraud. My wife's status, पहले तो कांग्रेस वालों ने किया था, तब तो उसको आने ही नहीं दिया चार साल। वो भी बड़े लिबरल बनते हैं ना, उन्हें चार साल आने ही नहीं दिया और मेरा पासपोर्ट चार साल बंद कर दिया, that you are your this thing police verification certificate. मैं जो इतना बोलता रहता हूं because I been a victim of the denial of police verification certificate. तो मुश्किलों से nobody helped me. We went there and we I presented myself. I said they have gone on a gone to Pakistan on a Pakistani visa. How can they be citizens of that country? Right? So I have gone through hell. I know what it is. My wife's status, जो यहाँ होता है वो लॉन्ग टर्म वीजा मिलता है, ढाई साल से she is here on a temporary one month this thing नहीं देते हैं। So there are no luxuries जैसे बताया जाता है। अब ये घर की बात, अब कभी कभी बंदा, you know, you get, you want to burst, you know, you want to, you want an outlet and you see these things. For me to live here or to do politics is very, very difficult. I don't have the luxuries others have.
और थोड़ा सा बयान इधर उधर हो गया, ग्रामर गलत हो गया, ये है ना, ये जाएगा बाप की तरफ फिर अभी इसको। And then they curtail my space. How do they curtail my space? They do that by ये जो एग्जिस्टिंग मेन स्ट्रीम है वो बयान दे देते हैं। देखिए, I don't know whether you have studied conflicts, but this is something in conflicts across the world, that whenever somebody from the victim side wants to go to the mainstream, all the mainstreamers get together and call them collaborators. This is not in J&K, this is in every conflict in the world, at least 80% times. Whenever they want to join the mainstream, they want to, uh, sort of come to some negotiation. जो incumbents होते हैं, जो incumbents होते हैं, they call them collaborators. That's what is happening. You got Jamaat guys coming, they call them collaborators. There was me, I was, I would not fight elections. I came तो पहले ही दिन बोला collaborator है। ये तो इसका वोट, मुझे याद है जब मैं 2009 में लड़ा, so a very senior leader said, अच्छा इसको एजेंसीज ने उठाया होगा।
सज्जाद साहब, मैं बहुत कम रिपोर्ट्स मैंने सब देखी जब Jammu Kashmir असेंबली में ऑटोनॉमी रिपोर्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस का 99 में पेश हो रहा था, उस पर डिस्कस हो रही थी। आप पता नहीं कहाँ कहाँ है, लेकिन मेरे पास आपका वो कश्मीर रोड मैप है जिस पर आपने काफी मेहनत की थी। इतनी मोटी सी किताब थी जिसमें आपने पूरा कहा था कि कश्मीर का मसला कैसे हल हो सकता है। उसको क्यों आप भूल गए? उसको कहाँ छोड़ दिया आपने?
मैं नहीं भूल गया, अचीवेबल नेशनहुड।
अचीवेबल नेशनहुड।
देखिए, I will tell you something Rahul, the reason Kashmir is unresolved is not because of dearth of solutions. आप सुनना, सॉल्यूशंस की कमी नहीं है। मैंने इसे solutions means without changing geography, कि आप ज्योग्राफी इंटैक्ट रखिए और एक सोल्यूशन लाए। There is no dearth of solutions, there is a dearth of leadership on this side and on that side. The day two statesmen sit on two seats, it will be resolved in one day. Mark my words. And documents like mine, Achievable Nationhood, will certainly act as a reference point for consultation, for seeing what all could be done in, uh, in a certain set of circumstances. Because that had gone beyond internal autonomy report and talked about the new world. कि आज की जो realities हैं, how would a solution look in today's reality, realities focusing on economics without changing the borders. But that doesn't mean that is the last word in the resolution or as a solution, but that could certainly be taken for, uh, it, it was academic in nature. That could certainly be taken for... Uh,
इस बार के चुनाव में वोटरों के सामने जितने भी ऑप्शंस हैं उनमें आपके हिसाब से आपको, आपकी पार्टी को वो क्यों चुने? व्हाट डू यू ऑफर जो बाकियों से भिन्न है?
सबसे बड़ी बात, what I offer is that I am a recipient of pain.
I can understand their pain much more than anybody else can. I have not inflicted pain on any Kashmiri, but pain has been inflicted on me and my family. So I very well know when a dead body comes what it means, because I received my father's dead body packed with bullets. I know what it means being taken to jail, dragged. I know what torture means. I know what denial of police certificate means. I know all those things, which nobody knows. When I say nobody, means 80% people don't know. And that is one thing which is very, very important. And even today, ये जो police certificate है, for example, it impacts 50% of the population. So you are lucky guys. If you have a somebody with bad antecedents in your family, it doesn't impact you. यहाँ तो क्लैन में किसी एक ने गलती की हो तो पूरी क्लैन को डिनाई कर देते। So that is one thing. The other thing is, I think I'm out of the box. I have, I believe I have good creative ideas in economics. I believe in deregulation. I believe in decentralization. I believe in a very robust social security system. So these are things, you know, which I, and I believe that uh, I honestly don't lie.
सज्जाद साहब, आप परसों मैं सोशल मीडिया पे आपका एक कोट देख रहा था कि आपने कहा था कि जब Omar Abdullah कश्मीरी बोलना सीखेगा मैं उसको कश्मीरी में मानूंगा। ये बात किस चीज को लेकर की थी और इतना क्यों आप नेशनल कॉन्फ्रेंस पर खास तौर से अटैक कर रहे हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से उतने खतरनाक अटैक आपके खिलाफ मैंने नहीं सुने?
मैंने इलेक्शन हारने के बाद तीन महीने में बंद किया, चुप। मैंने सोचा था बहुत होता है, let's not make a spectacle of each other. चार बयान, दो उमर साहब ने और दो फारूक साहब ने, मेरे पर साधे। आपने देखे नहीं, अब पता नहीं क्यों नहीं देखे, मैंने देखे। तो फिर जब देखे तो मैंने बोला एक थोड़ा मैं भी मार दूं, सो वो बंद कर देंगे, मैं भी बंद कर दूंगा। I say it here, if they stop belittling me, if they stop humiliating me, if they stop accusing me of things on which I am, and you see, he is proved now. I mean, say, देखिए, उमर साहब का कहना है, मैं नहीं मानता, और मैं और I will say I am non committal on it. Omar साहब कहते हैं कि ये बीजेपी ने छोड़ा है इसको, इंजीनियर। वो इंजीनियर साहब आकर सिर्फ मुझे गाली दे रहे हैं मैक्सिमम। सो अब कौन है बीजेपी? वो उमर साहब ही अब सबको बोले। So this thing is obsession with calling me every time. Otherwise, if you see, for four, three months, I did not utter a single word against.
लेकिन एक बार आपको उमर साहब ने यह भी कहा कि जब 2014 के इलेक्शन थे कि अगर सज्जाद साहब हमसे बात करता, हमसे मुलाकात करता, हम कोलिशन भी करते उनकी पार्टी के साथ।
मुझे नहीं बोला, पता नहीं आपको बोला होगा,
नहीं, पब्लिक डोमेन में बोला उन्होंने।
मुझे मैंने तो सुना ही नहीं
है कोई गुंजाइश? आप कह रहे हैं सेकुलर फ्रंट को आप इंडिया गठबंधन ऑलरेडी बना है।
यार। आज लास्ट डे था फॉर्म का, आप कौन सी गुंजाइश है?
<laughs> नहीं, इंडिया गठबंधन ऑलरेडी देश में बना हुआ है।
देखिए, I will tell you one thing.
I honestly, मुझे लगता है कि कांग्रेस जो है, with all its drawbacks, they have a young leader who comes across as secular. But unfortunately, their policy in Kashmir is totally कि भाई love me, love my dog. So it can't go on. You can't be a head of a national party and decide that I have these group of friends, इसके बारे में किसी से दोस्ती नहीं करनी. That's what I hold against them. Think they should.
आपको लगता है ये आपका एक बहुत बड़ा चैलेंज है, क्योंकि आप बार बार जब से ये इंटरव्यू स्टार्ट हुआ है आप बीजेपी से अपनी दूरी बताने की कोशिश कर रहे हैं, और जो आपके विपक्षी पार्टियां हैं जैसे पीडीपी है या एनसी है, वो तो कहते हैं अरे सज्जाद साहब तो बीजेपी से मिले हुए हैं। ये आपका सबसे बड़ा चैलेंज है।
तो आप क्यों नहीं, आप मुझे एक चीज बताइए, जब विपक्षी पार्टियां बोलती हैं तो आप क्यों नहीं उनसे पूछते हैं आप तो खुद फॉरेन मिनिस्टर थे? आप नहीं पूछते हैं। So a person is a foreign minister, justifies every excess that was taking place here. He is not BJP. Other one was a chief minister. She is not BJP. But I am. Why? Tell me one thing. Not a single day is there when BJP does not issue a statement against them. Do you think they are kids? They don't know it helps them? This is a 99.9% Muslim population. And BJP is seen as anti-Muslim, communal. When they attack them, aren't they glorifying them? Every single day. We have to fight, fight BJP statements against them than anything else.
हमारी तरफ से आपको बहुत बेस्ट विशेस। आपने हमें वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया सज्जाद साहब।
Thank you.
Thank you so much.
शुक्रिया सज्जाद।